कि अन्यार सिय और सिय भी और एंप्यार को लेकर कल शेहर कोलार के अंदर भी एक छोटा सा इजलास लेकिन यह मैं समझता हूं कि एक के बहुत बड़ा इजलास जो नमाज जुम्मा के बाद दौाओं का हितमाम करते हुए किया गया तो आप देख सकते हैं यह हमारी बाएं माएं थी यह हमारी बहन थी जो अपने शोहरों को जो अपने भाईयों को अपने बच्चों को एक तस्पाद इलाकर इंदस्तान की आजादी के लिए मैदानों में निकाला करती थी आज यही माएं आज यही बहने अपने दिलों में वच्च्चा पेड़ा करके साही माप की सरजमीन से लेकर या कालगों की सरजमीन से लेकर वो जाने वो मसल्मान आउरते हो या हिंदी आउरते हो जो इसलामी मुमालिक है उन इसलामी मुमालिक के अंदर भी उतना आमन नहीं है शांती नहीं है इतना आमन और शांती हिंदुस्तान में तुट पर छुपाने की बात नहीं है घुलकर कहने की बात है. दुनियां के अंधर पचास से जाएक इस्लाम हिना लिक है उनके उंदर जितनों अमल और शांकी है उसलिए जाएड़ा अमल हो शांकी इंदोस्तान में. हम हिंदोस्तान को छोड़का है किसी और देश में, किसी और मुल्क में, किसी और सरजनील में, हम हर भी जाएगें, नहीं जाएगें आज हिंदोस्तान के अंदर, जहां पुच्छे, नोजवान, भूड़े, और अवरते, मुसल्मान, हिंदो, दलिक, इसाई, और हर किसन की जाएगें, तानुक रखने वाले, रास्तों में, मैदानों में, सर्कों आ चुके हैं अन्हें लोगों में, और अवरतों की तमका है, और अवरतों, आवरतों में, मैदानों में आ कर, सर्कों में आ कर, अप्ने हाद कर मुतालबा कर रहें, या औरतों कोई मामुरी मादी नहीं रहें Go back NRC, go back NPR, go back CAB, reject it, CAB, NRC, and NPR. I am an Indian citizen. I rejected CAA, NRC, and NPR. I am an Indian citizen. I am an Indian citizen. I am an Indian citizen. I put it. I am an Indian citizen. I am an Indian citizen. I am an Indian citizen. I am Indian underside of Parabao, indigenousanga indigenous Talk. I am an Indian drei, from which berriesえ, all these. मुसल्मान हिंदो् दलीट ईंसाई ह्गेड़ा हर किशन चीज़ारस्टाह से तानों ख्रतने वाले रास्तों में मैदानों में सर्कों में चुके हैं को लोगों में और अवरत को थिम्टा है अरतों भी मेदानों में आकर सर्फों में आकर अपने हाग का मुतालबा कर रहे ये अरते कोई मामूरी नहीं है जिन्दस्तान की आजादी के मौने पर अजरत महलना अताओ ल्ला साथ खारी दिली शाहिन बाख के अंदर जो औरते हैं जो बच्चे जो 50, 60, 70, 80, 90 साल के जो औरते हैं बच्चे, नौजवान, मर्द, हज़रात सभी ने सारे हिंदुस्तान के आवाम के आने वाले नसलों के हमदर्दी के लिए यह जो काला खानून जो हकुमत इस अवाम के ओपर धोपना चा रहा है उसके लिए इस सर्द रातों में वहाँ पर बैठे हैं वो अपनी आपकी मिसाल है लेकिन हम भी अपने अपने गाओं में उनकी आवाज में आवाज मिलाते हुए एक रात, दो रात, तीन रात अगर बैठे हैं तो यह खानून हमर पर लाग होने जा रहा है एनरसी, सीएबी और इनप्यार को लेकर वो फौरण हट जाएगा वरना हम यहां के बाशिन देना रहेंगे हम उनकी हामेहा मिलाते हुए हम अपने शेहरों में बैठना जरूरी है वरना हम जिन्दा तो हैं लेकिन मुर्दा खरार पाएंगे मैं भी अमल करूँगा इस बात पर आप भी अमल करना अगर हो सके तो हम सब मिलकर एक वक्त निकाल कर अपने अपने गाउं अपने अपने शेहर अपने अपने गलियों में इन्नारसी गोब्यक करते हुए धरने देना और आवाजें देना यह हमारा फर्ज है झाल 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 झाल